आज का विशे सच में बड़ा महात्वपूर है और लिग से हटके और आज का दिन भी बड़ा महात्वपूर है कि आज हम ऐसे विक्ति को याद कर रहे हैं उसको नमन कर रहे हैं जो कहलाया तो पत्रकार गया लेकिन वो इसी क्रांतिकारी से कम नहीं था मुझे आज की चर्चा में अधिकान स्यतन बड़ी निराशा था और निराशा इसलिए हुई कि हमारे पास हम को विचार आने चाहिए थ वही चर्चा का विश्य है वही विमर्स का विश्य है बहुत सारे सवाल भी उड़ गए मैं कोशिश करूं नार्टी दो तींस चीजों का जवाब भी जरूर देड़ू पहली बात एक विश्य है आजादी के लिए मीडिया और आजादी के बाद पत्रकारता तो इसको उलट दीजे और उलट इसलिए दीजे कि आजादी के पहले तो पत्रकारता हुई और आजादी के बाद मीडिया में तबदील हो गई तब तो चीज थोड़ा सा सही होगा अब पत्यकारता कहते किसको है मैं अपनी अलग से विचारधारा रखता हूँ और मैं उसको पत्यकार कहता हूँ जिसके पास संप्रेशण की छमता हो थोड़ा सा चाहे वो लिखा अच्छा इतिहास सहित्यकार हो चाहे किसी भी तरीके से अपनी बात को संप्रिसित कर सकता हो दूसरी बात उसके अंदर थोड़ी सी receiving end हो, जासुसी की छमता हो subject को पकड़ सके और तीसरी और अंतिम बात है जो सबसे महत्पूर है कि अगर उसके अंदर सामाजिक सरोकार नहीं है तो ये दोनों बिंदू बेकार और तीसरा बिंदू इसलिए महत्पूर है क्योंकि ये तीनों जब तट नहीं बनेंगे क्योंकि ये पहले दोनों बिंदू सामाजिक सरोकार के लिए समाज के लिए ही बनें तब तो वो पत्रकार है और पत्रकारता है तो इलहाबाद के लिए स्वाभिमान से बढ़कर अभिमान है बाल कृष्ण भट से लेकर गड़े सकर विद्यार थी सांती सुरूप जी सुराज अकबार के दस संपादक इन लोगों ने अपनी पत्नियों के गहने बेच दी ये मिशन था और मिशन इस बात का था कि हम विवस्था का विरोद करते हैं और उस समय जितनी पावदम थी उस समय तो आप अपनी बात को लिख भी नहीं पाते थे आप परचे के में प्रती रूप में चीज़ों को लिखते थे आज तो बाबा आजादी के पहले CID में थे और वो भी पत्रकारों से मिले थे और उनकी तकिया के नीचे एक परचा रखा था और छापा पड़ा इत्तफाक से कुछ लोग को महसूस हो गया कि ये साइद मिले हैं सब चीज हटा ली कि वही तकिया नहीं हटाया इसलिए वो परचा बज़ गया और उनकी मान सम्मान प्रतिष्ठा बज़ गया ये वो दौर था आप कहते हैं कि आज आज बड़ा कश्ट कर विशेश है हिंदी पत्रकारता का अभ्युदय अगर कहीं है तो वो इलहाबाद है सुराज के दस संपादक और सब पस्चित के रहने वाले वो सब इलहाबाद आफ और उनुमें सुराज नामत उर्दू का अटबान निकाला और उसका विज्ञापन क्या होता था आप जानते हैं संपादक के लिए आवश्चक्ता के लिए विग्यापन के निकलता था कि सूखी रोटी और एक गिलास पानी के साथ जेल ये विग्यापन निकलता था ये एहरता होती थी और 120 साल की सजा काटी है इन 10 संपादकों ने और गानी जी से पहले सांति सुरूग नमक्वेक्ति ने काले पानी में सत्याग्रह किया वह पहला सत्याग्रह था कि यहां की साली विसंगतियां दूर की जाए नहीं हम खाना नहीं खाएंगा हम जब पत्यकारता का इतिहास पड़ते हैं तो कभी उर्दन मार्तन से फूर्णे को जोड लेते हैं लेकिन जब आप यहां पढ़िए चांद का भलिदान अंक अंस पढ़िए तो आपको लगता है कि चांद का जो भलिदान अंक था वो कितना महत्पूर था उसने समाज में ऐसी उर्जा भर दी ऐसा विद्रो भर दिया ऐ जो सड़क है इस सड़क पर खुत्ते नहीं आ सकते थे और भारती नहीं आ सकते थे उन्होंने विद्रो उस समय उठा दिया आप कहते हैं कि बड़ी पाबंदिया हैं आजादी के पहले की जो पत्रकार थे वो एक तरीके पूर्ण तरीके कहा जाए कि वो सब कांतिकारी थे लेकिन वो अपने साहिक्त को पर्चे के साथ लिखते थे गड़े संकर विद्यार्थी वह वेक्ति हैं जिनों ने चंसेकर आजाद और भगस इंको मिलाया थे जरा इंसे निवेदम कर लिदे गाड़ी उस तरफ खड़ा कर दे तो अच्छा रहे तो गड़े शंकर विद्यार्थी वो वेक्तितो था जिसने चंसेकर आजाद और भगसिंग को मिलाया करता है चंसेकर आजाद की हिस्ट्री अगर आप पढ़िए सोथ पढ़िए तो चंसेकर आजाद अपना पैसा और असलाह पत्रकारों के यहां रखते थे संबाद पत्रकारों के यहां से होता था आज यह आजादी के पहले ऐसी बेवस्ताय थे एक मिशन था और आज जो परिसिती बनी है वो सच में मीडिया की हो गई लेकिन जहां एक तरफ अब मैं उन सवालों का जवाद देता हूँ जो कई लोगों ने उठाए मीडिया क्या कहते हुए यह जो मीडिया में लोग हैं यह क्या विदेश से आ गए हैं चाहे पूझी पती हो माली को चाहे काम करने वाला यह हमारे ही समाज की देन है एक कुलप सब्सक्राइब हो जैते हैं और आधानी सुकला जी प्रमोश सुकला जी वहां बैठे हैं यह इस बाग के गवां वह मीडिया से बड़े प्रीडित थे जैसे कुछ लोग उठाते हैं सवाल और मेरा 35 साल का कैरियर है यह मान लीजिए जो व्यक्ति जैसा होता है उसको उसी त नहीं आया कि आप रोग दीजे नहीं मैं यह कर दूंगा आप अगर कोई कमी करेंगे तक तो आपको समाज टोकेगा नहीं टोकेगा वो कुलपती महोदे बैठे थे और बड़ा मसला था और वो मीडिया पे फारिग हो रहते ऐसा है वैसा है यह पत्रकार भी के हैं इसा है इ बड़े जागरूग वेक्ति हैं यह मीडिया बड़ा खराब है वर्तमान अब मैंने पहले आपको आजादी के पहले की मीडिया के बारे में बताया है मैं वर्तमान मीडिया पे लेके आता हूं मैंने का मीडिया बड़ा खराब है और आप समाज के एक प्रमुक इस्तम्भ है आप मुझे बता दीजिए कि आपने इस खराब मीडिया को दुरुस्ट करने के लिए कौन सी जिम्मेदारी उठाई क्या आपने कोई पत्र लिखा कभी लिखा वो आगए कि टीवी में ऐसा चलता है या बताईए मैं क्या करूँ मैंने कहा कि टीवी में चलता तो है लेकिन उसका कंट्रोल आपके हाथ में आप क्यों देखते हैं वो चैनल आप बदल दीजिए आपने उसके संपादक को लिखा कि आप ये ये नियूस खराब थी आपने अपने जिम्मेदारी में भाई नहीं निभाई और जब आप जिम्मेदारी नहीं भाई सकते है कि मीडिया जो है ऐसा यह वैसा है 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 ऐओ जो घर भूखे आपना चले हमारे साथ कि मैं तो मेरे पास जब कोई आता है तो मैं सबसे पहले पूछताओं भी या आपके पास अर्थिक्री क्या वैवस्था है है और क्यों मीडिया में आना चाहिए और मेडिया में इसे आना चाहां है तो सच यह है उनको सलाम की आदाथ चाहिए उनको विए वियू आइपी का तगमा चाहिए अपनी गाड़ी में चाहिए लिखा ले और चाहिए कि small की आप पहुंचने के लिए और नहीं तो किसने कहा है आको मेडिया मैं आईए और क्यों सिकायक करते हैं जब आपने अपनी इच्छा से वो मीडिया चुना है तो आप छोड़के चले जाएए गड़े संकर विद्यार्थी भी तो थे कितनी रिकम मिल गई बाल किष्ण भट भी थे आज चले जाएए लोगनात के खेमा माई मंदिर के पास उनका परिवार रहता है मेरा ख्याल है कि आज भी रोजी रोटी के लिए संग्रेस करना पड़ लाए दिवाल में सिमेंट नहीं लगी है चुना जहर जा रहा हमारे ओंपे कास जी बता रहे है तो या तो आप अपने को यग्यमे कुर्बान होने का मन बना के आईए इसमें आपके अगर आदर गड़े संकर विजारती हैं जिनको आज हम याद कर रहे हैं और ये कितना दुख़द है कि जिस बेक्ति ने क्रांती में इतना बड़ा योगदान दिया जिस बेक्ति ने हिंदू मुस्लिम एका के लिए जो बलिदान हो गया कहीं पर उसके बलिदान का कोई जिक्र नहीं आता क्योंकि वो किसी राजनेतिक बड़े बटिका ना तो वंसस था और ना किसी बड़े पूजापती का वो कहीं से उसका लिंक था नहीं तो आज उनकी कानपुर में भी ज साथ में सामाने आदमी भी याद करता है मैं तो आदरने प्रफेसर आर्किर मिस्रा जी का बहुत सुक्रगुजार हूं कि जिनकी अगवाई में यह शहीदवाल बनी और जहां पर गड़े श्चिंकर विद्यारती जी को एक सब्मान मिला कम से कम हम ऐसे आदर्स पूर्सों को समाज के सामने लाएं जो नई पीड़ी के लिए प्रिणा स्रोत बने आज हम किसी स्कूल में चले जाईए आप सर्मान खान का नाम पूछ लीजे बच्चा बता देगा टालेट एक पर गथा बच्चा बता देता है लेकिन नंका जी या अन्य इलावाद के किसी सहीत का नाम पूछ लीजे तो बिल्कुल चुप हो जाता है गड़े संकर विद्यारती तक तो सहएद मेरे वाली पीड़ी भी दीरे भूलने लगी और आगे आने वाली पीड़ी तो कभी याद ही नहीं करें कल आप देख लीजिएगा अकबार में हो सकता है कहीं रस्मी तोर पे माला कोई चढ़ा दे तो चढ़ा दे नहीं तो कम से कम पत्रकार्ता के भी भागू में तो जहां पत्रकार्ता की ही पढ़ाई की जाती है आज का दिन उस्सो के रूप में मनाना चाहिए कि इतना बड़ा बलिदान देने वाला सरवोच बलिदान देने वाला महान पत्रकार गड़े संकर विद्यार्थी का आज शहादत दिवस है मैं प्रमोश्चुकला जी का भी बड़ा भारी हूँ उस्साह के साथ इन्होंने हम लोग यहां पे जितने भी शहीद हैं उनका राज आ था कि साहब छपेगा तो विद्यापन नहीं मिले गजा वह वो सम नहीं है यह संका मतलब समस इस नहीं नहीं अगर वो पत्रकार है तो पचीस लाइन में चौवीस लाइन और शवा इसे लिख देगा यह चौवीस पूरी लाइन खतम हो जाएग आज वर्तमान में जो डीजीपी हैं उत्तर प्रदेश के मैं आज इसले बता रहा हूँ कि यहां कुछ पत्रकार में ते हैं कुछ ऐसे लोग हैं जिनके अंदर यह धारना है कि पत्रकार अगर सही बोल देगा सही लिख देगा तो उसका कोई नुकसान हो जाएगा मैं आपके सामने खड़ा हूँ आज तक मुझे किसी ने फोन करके यह नहीं कहा कि मैं तुमारी ऐसी तैसी कर दूँगा वर्तमान में जो डीजीपी महोदे हैं ओम प्रकास सिंग जी यह यहां पे एस्पी सिटी थे मैंने उस समय एक अगबार का दो पेश निकलता था और बहुत प्रमुक पेश था मैं उसका उस दिन का पूरा इंचार सा संपात्गी भी देख रहा था यह 1990 की बात है और बैनर के बगल में बड़ा सा बॉक्स लगा के मैंने इन से सम्मंदित एक ख़वर चापी थी जो कहीं से इनके लिए बड़ी अच्छी नहीं थी और वो ख़वर पूरे दिन शहर में चल्चा का विशह बनी थी और कम से कम पूरे पुलिस विभाग नहीं और दूसरे दिन ही मैंने इनको एक मुख्यतिती के रूप में एक जगह अमंतित किया था हम लोग की बेट नहीं थी ये आए हमसे मिले और बड़ी अच्छी बात हुआ इसके बात जब भी हमसे मिलते थे गाड़ी देख ली तो रोग दिया लेकिन ये नहीं हुआ किसी ने धमकी दी हो कि पाठग जी आपको मैं देख लिए आपने मेरे खिलाब कैसे खबर लिखी और उसमें सब लिख दिया था सारी चीजे लिख दी थी लेकिन कहीं इनका नाम नहीं था तो लिखने वाला होगा अगर वो पत्रकार है तो आप देख लिएगा दस बाद वो आपकी प्रसंसा में कर देगा एक छोटी बात वो ऐसी आधे सेंटेंस की लिख देगा तीम सब्द की लिख देगा कि सब चीज खतम हो जाएगा और उसी व्यक्ति की पूछ होती है जो सम होगा पूर्वा ग्रह से ग्रसित नहीं होगा या उसका कोई एजिंडा नहीं होगा जैसे अमिताब जी ने आज कहा और मैं बहुत सुक्रे भुजार हूँ कि बड़ी अच्छी बाते उन्होंने कही तो आज का मीडिया ये जो कह र जाला है सामान ने आदमी जो है वो कीड़ा है छोटा कीड़ा वो मकड़ी के इस जाले में फस जाता है ये नियम कानून ब्यवस्थाएं पत्रकार्टा बगएरा बगएरा लेकिन जो बड़ा वाला जानवर है पूंजी पती है वो मकड़ी के इस जाले को बड़े सरलता से भेथता है और दूसरी चर्व निकल जाता है जैसे उन्होंने कहा कि अब इजिंडा सेट होता है और ट्राइल होता है मीडिया ट्राइल होता है सच अगर आप जागरुक नागरिक हैं और अपने को समस्ते हैं कि हम कोई चीज पसंद नहीं है तो एक पचीस पैसे का एक रुपए का मेरा क्याले पूस्कार्ट की कीमत एक रुपए होगी आज का उठाईए और संपादक को लिख तो दीजिए मैंने बहुत सारी लोगों क किसी तरीके की कोई खिकायत आती है लोग कहते हैं नहीं आती अवड़ जो मैंने बताया कंट्रोल टी आर्पी कि आपके हाथ ने हैं रिमोट कंट्रोल बंद कर देए डिए टी रपी कंट्रोल में आ जाएगी आदमी चैनल में वो चीज दिखाना बंद कर देगा आज हम लो लोग गड़े संकर्विध्यार्थी जी को याद कर रहे हैं इस्वर ने मुझे उनका वंस तो नहीं बनाया है लेकिन अंस हम अपने तरीके से बन सकते हैं मैं प्रात्ना करता हूं उनका अंस बना रहे हैं और समाज के लिए हम लोग कुछ कर पाएं इसी सब्दों के साथ अप बारत माता की